प्यारे बच्चों संख्याओं में हम लोग बात कर रहे हैं अब हम बात करते हैं क्या अब देखते हैं संख्याओं के प्रकार प्यारे बच्चों अगर मैं एक आपके लिए डाइग्राम संख्याओं के उपर बनाओं तो हम लोग इस तरीके से लिख सकते हैं कि संख्या हो लेकि हम दो तरीके से किस तरीके से एक तो मैं बोल सकता हूँ बच्चो एक तो होती है मेरे लिए वास्तविक संख्याए ठीक है जब कि दूसरी होती है मेरे लिए इमेजनरी यानि कि मैं बोलता हूँ से आई वास्तविक संख है यानि कि या फिर इन्हें बोला जाता है कालपनिक संख है आई वास्तविक ठीक है मतलब ये नमबर कहलाते हैं मेरे लिए रियल नमबर जबकि ये नमबर मेरे लिए कहलाते हैं इमेजनरी नमबर समझ रहे बेटा जो real number की बात की जाती है ये वो number है जो real में होते है और ये imaginary है ये ऐसे number है ये वो number है मैं इसे आपको इस तरीके से समझा सकता हूँ कि हम एक line row करते है इधार एक line row करते हैं माइनस के infinity से पिलस के infinity तक की हमारी value होती है मतलब इसे बोलते हैं अनंद ये हो गया अनंद मतलब माइनस के अनंस से प्लस के अनंद तक जाती है और ठीक बीच में यहाँ पर एक जीरो आती है ठीक है अब वैल्यू किस तरी के चलती है बिटा इधर तो चलती है वो right side में plus में plus का 1, plus का 2, plus का 3 और ऐसे ही चलता जाएगा कहां तक plus के infinity तक जब value हम पीछे जाते हैं तो बिटा minus 1, minus 2, minus 3 और इस तरीके से ये value इधर जाएगी समझ रहे तो ये value इधर जितनी जाएगी वो छोटी होती जाएगी इधर जो value जाएगी वो उतनी बड़ी होती जाएगी जैसे 3, 2 से बड़ा है ऐसी minus 1, minus 2 से बड़ा है मतलब इधर की तरफ संख्या कैसे चलती है इधर संख्या होती है छोटी बिटा इसमें ध्यान रखेगा बच्चे कई वार इनमें के doubt में आ जाते है minus की 3, क्या minus की 2 से बड़ा है? नहीं, minus का 3 छोटा है क्योंकि जो left side में है वो छोटा है और जो इधर की side में है वो संख्या बड़ी है इधर संख्या छोटी होती है, इधर संख्या बड़ी बिटा तो इस table पे, इस line पे जो भी संख्याएं आ सकती है वो सभी संख्या क्या कहलाती है मेरे लिए बिटा वो मेरे लिए सभी संख्या रियल नंबर या वास्तविक संख्या कहलाती है ठीक है माइनस के अनंत से प्लस के अनंत तक जो भी संख्या जाएंगी वो सभी संख्या मेरे लिए क्या कहलाएंगी वो एक real number है वो एक वास्तविक संख्या होती है हम यह बात समझ गए एक है, दो है, चार है, छे है माइनस एक है, माइनस तीन है, प्लस तीन है जो भी है, जीरो है यह सब ही मेरे लिए real number है यह सारे real number वास्तविक संख्या कहलाती है उमेर है ये बास समझ में आ गई होगी तो सभी संख्या हैं रियल होंगी अब बात आती है कि जब सारी सार जी माइनस के इंफिनिटी से प्लस के इंफिनिटी तक सभी अगर रियल है तो फिर ये अन्रियल कौन सी है इमेजनरी या कालपनिक संख्या है कौंजी है बिटा ये वो संख्या है जो सिल्फ कलपनाओं में होती है जबकि हकीकत में नहीं होती कैसे हम लोग देखिए संख्या मानते एलफा बीटा गामा आयोटा ये वो संख्या है जिने हम मानते ना कि इसका मान माना हमने एलफा है इस इस कमान मालिया हमने गामा है इस कमान मालिया बीटा है तो वो एक ऐसी संख्या है जो imagine किये जाती है होती नहीं है और एक और जैसे आप याद रखेगा root के अंदर कोई भी value अगर minus में है तो बिटा ये इमेजनरी संख्या है क्योंकि root के अंदर कभी भी कोई संख्या minus में नहीं हो सकती और आप एक चीज जानते हैं ये root का मतलब क्या हुगा इसके आगे कर में एक a मान के इसे solve करूं तो root हटा हूँगा तो में लिए क्या बनेगा minus का x बराबर a का square मतलब a into a बिटा कभी भी दो संख्याओं की आपस में गुणा करने पर आंसर कभी भी minus में नहीं आ सकता देखे कैसे मैंने माना a का मान minus 2 है तो इधर भी तो minus 2 ही होगा क्योंकि a गुणा a हुआ है तो बटा minus 2 minus 2 यह minus minus plus हो जाएगा इसी तरीके से अगर मैं प्लस का दो लूँ और फिर गुणा मैं फिर प्लस का दो दूँ तो दो गुणा दो करूँगा बेटा तो तब भी प्लस का चार आएगा आप समझ रहें तो कभी भी कोई भी value अगर root के अंदर है तो वो minus में नहीं हो सकती इसलिए हम इन संख्याओं को क्या बोलते हैं image नरी संख्याओं भी बोलते हैं like इसी तरीके से आपका alpha है, beta है, gamma है ये सारी संख्याओं image नरी होती हैं जिने हम लोग सिर्फ image कर पाते हैं real में इनका कोई लेना देना नहीं होता है तो ये दो संख्याएं हो गई वास्तिविक और एवास्तिविक हम क्या कह सकते हैं वास्तिविक संख्याएं वो सारी संख्याएं जो एक नंबर लाइन पे दिखाई जा सकती हैं एक नंबर लाइन पे दर्शाई जा सकती हैं वो सभी वास्तिविक संख्याएं हम बात समझ गए होंगे हाँ पर संख्याओं के यह कुछ प्रकार हुए कि दो प्रकार की होती है आगे बात करें तो हम बात करते हैं संख्याओं की पद्धती की कि संख्या पद्धती क्या है बिटा संख्या पधती की बात से पहले हम लोग सोचें कि संख्या ही क्या है? संख्या क्या होती है? किसी भी चीज को काउंट करने के लिए, किसी भी चीज को मापने के लिए, किसी भी चीज का आकलन करने के लिए, जिन भी चीजों का, याने कि जिन भी अंकों का हम प्रयोग क बोल सकते हैं, ठीक है, देखे, संख्या पदती, चार थारीके से हम लोग इस्तमाल करते हैं, वेटा, पहली होती है, मेरे लिए, अगर मैं देखों, तो वो होती है, बाइनरी, दूसरी संख्या वेटा, वो होती है, डैसीमल, तीसरी संख्या, हम लोग बोलते हैं, उसे ओक्टल, चौथी संख्या, मेरे लिए, वो होती है, हेक्साडेसीमल, ठीक है, बाइनरी संख्या है, और देखे, इसकी में एक चीज लिखके दे रहा हूँ, सभी चीजों का बेस, वो अभी मैं आगे बताऊँगा, आपको क्या होता है, इसका बेस दो है, डैसीमल का बेस, दस है, ओक्टल का बेस, बाइनरी में दो अंक आते हैं, डैसीमल में दस अंक आते हैं, ओक्टल में आठ आते हैं, हेक्सा डैसीमल में सोला आते हैं, ठिक, अब क्या है, बिटा हम लोग जो हूँमेन बीं हैं, जो हम मानव हैं, हम लोग कौन सी पद्धती का परियोग करते हैं, बिटा हम लोग परियोग करते हैं, डैसीमल का जिसे हम हिंदी में बोलते हैं, दस अमलव, दस संख्या हैं, दस अमलव की भिन्नों, यानि की दस अमलव पद्धती का हम लोग परियोग करते हैं, ये वो पद्धती हैं, जिसका बेस कितना होता है, अब बेस क्या होता है, बे वाइल का कीपट होता है उसमें हमारे पाद कितने अंख होते हैं बिटां ही अंख है एक दो तीन चार पाँच छे साथ आठ नो दस खुल मिलाके दस अंख है तो मेरे लिए मैं कहसकता हूं कि दसमलब पधती का जो वेस है, बेटा वो कितना है, दस है, क्योंकि इसके इंदर कुल मिला के कितने अंख है, दस अंख है, तो जिस भी पधती में जितने अंखों का प्रियोग, उतना ही उनका बेस, ये हो गया में लिए decimal, यानि कि हम लोग decimal पधती का प्रियोग करते हैं, decimal system क हम लोग use करते हैं, जिससे हम लोग decimal पधती बोलते हैं, बेटा फिलाल आपके लिए ये जो दो चीजें हैं, ये तो exam में नहीं पूछी जाती हैं, कि octal में या hexadecimal में बताइए, बट जो जरूरी है, वो मेरे लिए एक binary है, और एक decimal है, ये दो वो चीजें हैं, जो मेरे को बहुत अच्छे से आनी चाहिए, कि binary क्या है, बेटा binary एक ऐसी पधती है, जो computer के अंदर प्रियोग की जाती है, क्योंकि computer दशमलब पधती को नहीं, binary पधती को इस्तमाल करता है, और computer binary ही समझता है, decimal को नहीं समझता है, हम समझते हैं किस तरीके से? हम सीखे बच्छे यहाँ पर कि binary क्या है और decimal क्या है, देखे, decimal मैं इधर लिखके रखता हूँ कि यह हो गया decimal पधती, और मैं इधर लिखके रखता हूँ, यह हो गई मेरे लिए binary पधती, इसका जो base है बेटा, वो 10 है, इसका जो base है वो 2 है, base का मतलब इसके अंदर जो अंक है वो कौन-कौन सी है, 1 है, 2 है, 3 है, 4 है, 5 है, 6 है, 7 है, 8 है, 9 है, और 0 है, कुल मिला के कितने अंक है, 10 अंक, इधर आ जाओ बटा, binary में सिर्फ 2 ही अंक है, 0 है, और 1 है, अब हमें क्या सीखना है बटा, हमें अब सीख बदला जाता है, binary को decimal में कैसे बदला जाता है, ये वो पद्धती है, जो मानव के दोहारा प्रियोग की जाती है, हम लोग इन संख्याओं का प्रियोग करते हैं, विटा, ये वो पद्धती है, जो computer के दोहारा प्रियोग की जाती है, ठीक है, दो तरीके की पद्धती है, कि computer क्या use करता है? वो 0 और 1 यूज़ करता है. हम क्या use करते हैं? हम 0 से लेकर 9 तक किसन क्या use करते हैं? अब इन चीजों को हम लोग सीखते हैं कि decimal से binary में कैसे बदला जाएगा और binary से decimal में किस तरीके से बदला जाएगा? देखे, हम लोग पहले सीखते हैं decimal to binary यानि कि decimal से binary में बदलना मेरे को फिलाल कैसे बदलनी है कोई भी संख्या? मुझे decimal से बदलनी है binary में किस तरीके से बटा? मैंने आपके सामने एक संख्या लिखके दी मैंने लिखा 7531 या कुछ भी लेख सकते हैं पहले एक छोटी संख्या ले लेते हैं क्योंकि वो जल्दी समझ में आएगा मैं बच्चों आपके सामने लिखूँ कि 48 48 कैसी संख्या है बेटा? 48 देखिए इसमें 4 है और 8 है तो इसका मतलब ये एक decimal है क्योंकि binary के अंदर 0 और 1 के सिवा कुछ नहीं होता तो इसका base कितना मैं लग सकता हूँ बेटा इसका base है 10 तो ये कैसी संख्या है decimal अब आप से पूछा जाए बताइए इसका binary form क्या होगा क्योंकि इसका base कितना है? 2 समझ रहे? जब भी base 10 मिले तो समझ जाएए वो decimal number है decimal नमबर को binary में बदलने के लिए हमेशा याद रखेगा हमेशा 2 से हमेशा 2 से factorize करते है हमेशा factorize करते है किस तरीके से factorize करते है बट ये समझ लीजे कि 2 से factorize करते है करते किस तरीके से है वो आप देखते है क्या होता है factorization आपने ये चीज़ समझ जोंगे किसी भी decimal number को binary में बदलने के लिए हमेशा 2 से factorize करेंगे मेरे सामने एक संख्या लिखी है 48 और 48 का बेस है 10 तो इसे binary में बदलने के लिए ठीक से समझ लीजिएगा मैं इसे सिर्फ 2 से ही factorize करूँगा 2 से किया 2 से मैंने इसे काटा तो 48 कितनी बार कर जाएगा 24 बार लेकिन क्या कोई remainder या कोई 6 बचेगा जी नहीं कोई 6 नहीं बचेगा तो यहाँ पर लिख दीजिए 0 कोई 6 नहीं बचा तो 0 फिर 2 से भाग लगाईए बटा 2 से भाग लगाया तो 12 अब भी कुछ नहीं बचा क्योंकि 12 दूनी 24 पूरा पूरा कट गया फिर 0 फिर आगे चलिए फिर 2 से भाग लगाईए बटा 2 से भाग लगाया तो हो गया 2 चिका 12 अब भी कोई 6 नहीं बचा तो फिर 0 फिर आगे चलिए 2 से भाग लगाईए बटा 2 से भाग लगाया तीन वार 2 तीया 6 पूरा कट गया अब भी कुछ नहीं बचा आगे चलिए दो से भग लगाएंगे तो दो एक कम दो यहांपे बच जाएगा एक तो मैं क्या कर सकता हूँ एक आगया यहाँ पर बेस ठीक है अब लास्क मैं विटा जो मेरे पास एक बचा है मैं इसे दो से नहीं कार सकता तो इस एक को भी मैं वापिस यहीं पर ले आता हूँ इस एक को भी वापिस यहीं पर लेकर आया हूँ अब इस संख्या को नीचे से सुरू करते हुए उपर की तरफ लिखती जिए नीचे से सुरू करते हुए उपर की तरफ कैसे लिखेंगे बेटा यहां से सुरू की जी यह लिखा है वन फिल लिखा है आपके लिए वन फिल लिखा है इसके बाद 4-0 तो 0-0-0-0 मेरे लिए यह इसका binary code बन जाता है मैं इस 48 को इस 48 को अगर binary में लिखना चाहूँ तो इस तरीके से मैं इसे binary में भी लिख सकता हूँ समझ मैं आभी पात तो binary में बदलने के लिए 1-1-0-0-0 clear हुआ इस तरीके से आप लोग चीजों को binary में बदलने जिए हम एक बार फिर से देख लेते हैं इस चीज को कि क्या कह रहा है हमने दिया 48 एक decimal number इसे binary में बदलना है तो binary में बार बार जाएगा कोई 6 नहीं बचेगा दो से 12 को भाग लगाएंगे छे बार जाएगा कोई 6 नहीं बचेगा दो से 6 को भाग लगाएंगे तीन बार जाएगा कोई 6 नहीं बचेगा दो से 3 को भाग लगाएंगे हम एक कोशन फिर से ले लेते हैं हम इस चीज को ध्यान दखें क्योंकि मैं अभी इसे क्रॉस चेक करने वाला हूं कि 48 को जब बाइनरी में बदलते हैं तो वो कैसा बन जाता है 1 1 0 0 0 0 हम इस चीज को नो टकते हैं हम एक और नंबर लेते हैं अब की बार हमने एक एवन नंबर यानी की संख्याने कौन सा हमने माना वह संख्या है 37 बेटा 37 को 33 एक 37 के साथ बना है तो डेसिमल नंबर है बाइनरी में बताए क्या बनेगा दीजिया दो से भग दो से किया दो से अठारा बार जाएगा बेटा एक बचेगा फिर दो से भाग लगाया तो दो निमा ठारा कोई शेश नहीं बचेगा फिर दो से भाग लगाया तो दो चौक आठा बार जाएगा चार बार जाएगा तो एक बच जाएगा अब दो से भाग लगाया तो दो दूनी चार पूरा पूरा चला जाएगा कोई 6 नहीं बचेगा बेटा फिर दो से भाग लगा हूँगा तो दो से एक वार दो एकम दो लेकिन कोई 6 नहीं बचेगा अब लास्ट में जो एक वचा है मुझे ये जरूर यहाँ पर उतारना पड़ेगा क्योंकि दो से एक पूरा पूरा नहीं कर सकता 6 बचे तो लिख दीजिए ना बचे तो 0 बेचे तो एक लिख दीजिए ना बचे तो 0 चिक है अब मैं इसे कैसे करूँगा अब मैं इसे नीचे से उपर की तरफ नोट कर लूँगा मैं इसे क्या बोल सकता हूँ बचा अब इसका मतलब अगर मेरे पास लिखा है सेंतिस तो मैं इसे बाइनरी में बदलूँगा तो कैसे बनेगा बटा बाइनरी में बनेगा यह यह 1 0 0 1 0 1 देखे लिखा है 1 0 0 1 0 1 समझ रहे हैं तो यह है मेरे लिए बाइनरी सेंतिस का कि बाइनरी में किस तरीके से बदलेगा बटा समझ जाएए यह मेरे लिए क्या है बटा यह मेरे लिए डैसीमल है यह मेरे लिए क्या है यह मेरा बाइनरी है ठीक है इसी तरीके से ये क्या है ये में लिए एक decimal number है और ये क्या है मेरा एक ये एक binary number है समझ रहें अब हम लोग ये तो समझ गए कि decimal से binary में कैसे बदला जाता है बहुत आसानी से हमारे को समझ में आगया decimal से binary में किस तरीकित से हम चीज़ों को बदल सकते हैं बचओ अब बात है binary से decimal में बदलना अब हमारे लिए अगली चीज़ क्या है हमारे लिए अगली चीज़ है बाइनरी से decimal में बदलना आपकी बार change हो गया आपकी बार binary से decimal में बदलना है ठीक है बच्चो binary से decimal कैसे बदला जाएगा आप देखते हैं binary मैं यही एक result ले ले लेता हूँ मानके चलिए मेरा एक result है 1 1 0 0 0 0 यही वाला result है इससे मैंने इदर copy कर लिया यह binary number है बड़े impeachment कितना है इसका 48 देखो कैसे आता है 48 हम क्या करते हैं इसमें 2 की power से start करेंगे बड़ा यहाँ पर लिखो 2 की power 0 से start करते हैं याद रखेगा हम इसा 2 की power 0 से ही start करना है यहाँ पर लिखे 2 की power 1 यहाँ पर लिखे 2 की power 2 यहाँ पर लिखिए 2 की पावर 3 यहाँ पर आजाईए लिखिए 2 की पावर 4 यहाँ पर आजाईए लिख दीजिए 2 की पावर 5 हमस्बा आ गया बिटा देखिए 0 जहां-जहां मिल रहा है आपको उसे काट दीजिए उसकी जरूरत नहीं है यहां पे 0 कोई जरूत नहीं, यहां पे 0 कोई जरूत नहीं, यहां पे 0 कोई जरूत नहीं, यहां पे नहीं है 0, लेकिन यहां पे 1-1 है, तो बिटा मेरे पास क्या क्या बच रहा है, 2 की पावर 5, और इसके साथ प्लच कर लिजे, क्या बच रहा है, 2 की पावर 4, कोई परिशा प्लस, दो की पावर चार कितना होता है बेटा, 16, 32 जोड़ो तो कितना होता है बेटा, वो होता है मेरा 80, आप समझ रहे हैं, तो जो ये binary code था, मेरा घूम के फिर से कैसा बदल गया, मेरे लिए फिर से वो कैसा बन गया, वो में लिए बन गया decimal, इस तरीके से आप लोग binary को भ हैं, हमारे पास दूसरा भी उधारण है, बाइनरी का एक number मैंने लिखा है, अब ही गर आया था, number क्या है, number है 100101, देखें ये लिखा है, और ये 37 है इसका result, decimal में, हम देखें किस तरीके से बटा, देखें यहाँ पे तो लिखूँगा 2 की पावर 0, यहाँ पे लिखूँग पावर 5, पहले सारी पावर लिख गए, स्टार्टिंग में 0 से ही करना है, यह याद रखेंगा 0 से, जिसके आगे 0 है, कार दीजे, कोई जरूरत नहीं है, इनकी मुझे कोई जरूरत नहीं है, ठीक, अब मेरे पास क्या बस्ता है बेटा, यहाँ बस्ता है 2 की पावर 5, जब किसी भी संख्या की पावर 0 हो, तो 1 मान होता है, तो मैं देखिए 2 की पावर 5 कितना होता है बेटा, अभी निकाला था 32, 2 कितना होता है बेटा, 4, और 2 की पावर 0 कितना होता है, 32 और 4 36 और 1 37, तो में लिए यह result आगा 37, समझ में आ रहे हैं, तो इस तरीके से binary से decimal, decimal स binary में चीजों को बदला जाता है तो ये दो पद्धतिया हैं जो competition में बहुत ज़्यादा पूछी जाती है decimal पद्धती या फिर binary पद्धती चीक है हम इस तरीके से values को बदल सकते हैं आप घर पे practice करते रहिए अपने आप कुछ भी संख्या आ गई होगी तो ये हमारी कुछ पद्धतिया थी पद्धतियों के बारे मैंने आपको चार तरीके की पद्धती बताई हैं लेकिन competition में दो ही पद्धतियां पूछी जाएंगी binary और decimal तो दोनों पद्धतियां हम लोग समझ चुके हैं कैसे आपस में बदली जाती है ठीके बच्चों आगे भी हम बात करते रहेंगे फिलाल इस चीज़ पर आप लोग ध्यान दीजिए ओके